हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। देखिए, आज बजट का दिन था और काफ़ी महत्वपूर्ण दिन था और हम सब रिटेलर्स ये सोच के बैठे थे कि बाज़ार जो है वो एक तरफा जाएगा और किसी न किसी एक डायरेक्शन में बाज़ार जाएगा, या तो अपसाइड या डाउन साइड, तो हमें काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा, काफ़ी अच्छा मुनाफा हम कमा लेंगे। तो हम सबने ज़्यादातर रिटेलर्स ने कॉल या पुट बाय करके बैठे थे, ठीक है। और कुछ हमारे मित्र थे जिन्होंने कॉल और पुट जो है वो दोनों बाय किए स्ट्राइक प्राइस पर, एक ही स्ट्राइक प्राइस पर, ये सोच करके कि अगर मार्केट ऊपर जाएगा, बजट आने के बाद अगर मार्केट ऊपर जाएगा, अपसाइड जाएगा, तो हमें कॉल में बेनिफिट हो जाएगा, कॉल हमारी रॉकेट हो जाएगी और फायदा होगा। और अगर मार्केट नीचे जाता है तो हमारी पुट जो है उसमें चांदी चांदी हो जाएगी। बट ऐसा नहीं हुआ, फ़ायदा मिला बायर्स को नहीं सेलर्स को, यानी जो आपके पास कॉल राइटर और कॉल पुट राइटर्स जो होते हैं वो आज पैसा बना के ले गए, उनको अच्छा खासा बेनिफिट हुआ है, उनको अच्छा खासा प्रॉफिट आज उन्होंने जनरेट किया है। बट हमने देखो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा किस लिए हुआ है, उसको हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं देखो चार्ट पर, निफ्टी का चार्ट देखते हैं। सबसे पहले निफ्टी का चार्ट आप देखोगे तो जैसे पहले पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई और लो हम देखें तो ये बाज़ार पूरे दिन इसी रेंज में रहा, यानी बाज़ार जो है वो पूरे दिन आज साइडवेज मार्केट रहा और साइडवेज होने की वजह से जो प्रीमियम है वो लगातार गिरते हैं, प्रीमियम में बेनिफिट नहीं होता क्योंकि एक तरफा बाजार नहीं है, ना तो अपसाइड जा रहा है ना डाउन साइड जा रहा है, यानी मार्केट जो है वो आप देखोगे कि पूरी तरह से इस एक रेंज में ही यहाँ पर पूरे दिन फंसा रहा। हालांकि लोअर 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 हाई का यहाँ पर पैटर्न बना है, कल देखना पड़ेगा कि ये रेंज और नीचे की तरफ टूटती है तो ये और नीचे की तरफ मार्केट निकलेगा या फिर हाई क्रॉस होता है तो वो ऊपर की तरफ। इस पर हम डिस्कस करेंगे, एक अलग वीडियो में इस पर बना दूंगा। ओके, अभी हम ये डिस्कस करते हैं कि बजट का इतना बड़ा दिन होने के बावजूद भी ऐसा क्यों हुआ। देखो इसके दो तीन रीज़न है। पहली बात जो है, पहला रीज़न तो ये है कि ये जो बजट था आपका, ये अंतरिम बजट था, ये एक अंतरिम बजट है, ये एक प्रॉपर बजट नहीं है, ये अंतरिम बजट है क्योंकि जब सरकार में चुनाव आ रहे होते हैं तो सरकार दो तीन महीने के लिए एक बजट पेश करती है और फिर उसके बाद में जब सरकार चुन के आएगी तो उसके बाद में कुछ महीनों बाद में फिर से बजट पेश किया जाएगा। तो ये एक प्रॉपर बजट नहीं है, अंतरिम बजट है, इस वजह से मार्केट ने इस पर ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया और यहाँ पर डाउन साइड या अप साइड में कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं आया। दूसरा रीज़न ये था कि जो बाजार, जब सरकार चुनाव में जा रही होती है, जब चुनाव यहाँ पर आने वाले हैं, तो सरकार का ध्यान ये रहता है कि जो मिडिल क्लास है या जो आप फ्री बीज दी जाए या फिर जो आम जनता है उस आम जनता को बेनिफिट दिया जाए। आम जनता को बेनिफिट देने के लिए सरकार जो है उसमें कुछ वादे ऐसे करती है, कुछ ऐसी घोषणाएं करती है जो बाजार को, उद्योगों को ज़्यादा पसंद नहीं आता। जैसा कि आपने देखा होगा कि बजट में जो ज़्यादा घोषणाएं हुई है वो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, रेलवे से रिलेटेड ज़्यादा घोषणाएं हुई हैं, आम जनता को लुभाने की कोशिश ज़्यादा की जाती है, तो इसको बाजार जो है वो ज़्यादा पॉजिटिव नहीं लेता इस बात को, ठीक है। फ्री बीज को बाजार जो है वो ज़्यादा पॉजिटिव नहीं लेता। इस वजह से ये दो मेजर रीज़न होने की वजह से बाजार जो है वो साइडवेज रहा, यानी एक पूरे दिन एक रेंज में फंसा रहा और रेंज में ही कामकाज होता रहा। इस वजह से कोई भी एक क्लियर मूवमेंट नहीं मिलने की वजह से ये कॉल और पुट जो है वो आपकी नहीं बढ़ी और इनके प्रीमियम जो है वो लगातार गिरते रहे और प्रीमियम गिरने से जो बायर्स है उनको काफ़ी Loss हुआ है। दूसरी तरफ जो आपके सेलर्स हैं, यानी जो राइटर्स हैं, कॉल और पुट लिखने वाले जो हैं राइटर्स हैं, उनको काफ़ी यहाँ पर बम्पर प्रॉफिट हुआ है, उनकी अच्छी चांदी चांदी हो गई है, उनको अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर मिला है, ठीक है। तो इस वजह से आप ये देखोगे कि, अ, इस मार्केट में बायर्स को काफ़ी Loss उठाना पड़ा। इसी तरह से देखो हम थोड़ा BANKNIFTY पे चलते हैं, उस पर भी थोड़ा डिस्कस करते हैं। BANKNIFTY को भी आप देखोगे तो एक रेंज में ही पूरे दिन यहाँ पर कामकाज होता रहा। हालांकि इस रेंज को निकालने की कोशिश हो रही थी पर ये निकल नहीं पाई रेंज, ठीक है। निकलती तो शायद थोड़ा बहुत बेनिफिट हो जाता, बट आप देखो कि लगातार एक रेंज में रहने की वजह से जो कॉल और पुट है उनके प्रीमियम लगातार गिरते रहते हैं और इस वजह से जो बायर्स है उसको काफ़ी Loss होता है। तो इसमें करना क्या चाहिए, करना ये चाहिए कि देखो सबसे पहले तो अगर आप कल से, आ, यानी पिछले दिन से अगर आपने कॉल और पुट कैरी कर रखी है तो वो सबसे बड़ा गलत था। आपको पहले से ही कॉल और पुट जो है वो कैरी नहीं करनी चाहिए। दूसरा रीज़न ये था कि जब तक आपका दो पंद्रह मिनट की कैंडल आप जरूर देख लें, पंद्रह पंद्रह मिनट की कैंडल दो जो, दो जो कैंडल्स हैं वो जरूर देखें और उनका हाई और लो मार्क कर लें। अगर उनका हाई निकले ऊपर की तरफ तब आप कॉल बाय कर सकते हैं और इसके नीचे जो है इसका स्टॉप Loss रख सकते हैं आप। और अगर नीचे की तरफ निकलता है तो आप पुट बाय कर सकते हैं, बट इसका जो हाई है इसको आप एज ए स्टॉप Loss रख सकते हैं। तो ये एक अच्छा बेनिफिट होता है। ये अगर आप स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, देखो बहुत आसान सी स्ट्रेटेजी है, जितना सिंप्लीफाई रखोगे उतना अच्छा रहेगा। जितनी चीज़ें इसमें लगा करके आप इसको कॉम्प्लिकेटेड कर लोगे चार्ट को तो उससे उतना ही ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। तो चलिए I hope ये बात आपको समझ में आई होगी। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही। I hope you understand. इस पर और ज़्यादा डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you so much friends.